मैं जिस दिन भुला दूँ तेरा प्यार दिल से, वो दिन आखिरी हो मेरी ज़िंदगी का। मैं जिस दिन भुला दूँ तेरा प्यार दिल से, वो दिन आखिरी हो मेरी ज़िंदगी का। ये आँखें उसी दिन हो जाए अंधी, ये आँखें उसी दिन हो जाए अंधी, जो तेरे सिवा देखे सपना किसी का। मैं जिस दिन भुला दूँ तेरा प्यार दिल से, वो दिन आखिरी हो मेरी ज़िंदगी का। मैं जिस दिन भुला दूँ तेरा प्यार दिल से, वो दिन आखिरी हो मेरी ज़िंदगी का। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. तो आइए CDP के तहत आज हम लोग एक और बेहतरीन चैप्टर को देखते हैं, जिसका नाम है बच्चों में अधिगम की वैकल्पिक अवधारणाएँ, alternative conception of the learning in children. देखिए, सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर अधिगम, बच्चों में अधिगम की वैकल्पिक अवधारणाएँ होती क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो अधिगम है, जिसे हम सीखना कहते हैं, तो सीखना तो कहीं से भी हो सकता है, किसी भी माध्यम से हो सकता है, किसी भी जगह पे हो सकता है। सीखना का अर्थ क्या है? आपके व्यवहार में परिवर्तन। लेकिन ना सीखना भी सीखना है, क्योंकि जब आप CTET का क्लास कर रहे हैं, आप यहाँ से कुछ ना भी सीख रहे हैं तब भी कुछ ना कुछ सीख के जा रहे हैं जो आपको पता नहीं चलता है। लेकिन अधिगम को परिभाषित करने का जो काम किया, अनेक मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से किया, तो इसे ही हम कहते हैं वैकल्पिक अवधारणा। चूंकि सभी मनोवैज्ञानिकों की जो अवधारणा है क्या एक ही ढंग का है? नहीं है, सबका अपना अपना मत है। और ये जो सीखना होता है, अधिगम होता है, वह अगर हम वुडवर्थ के अनुसार देखें तो नवीन ज्ञान यानी नया ज्ञान तथा नवीन प्रतिक्रिया का अर्जन करने की प्रक्रिया ही अधिगम प्रक्रिया, यानी नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रिया का जो अर्जन होता है वह जो करता है बच्चा, वही प्रक्रिया उसका क्या कहलाता है? अधिगम प्रक्रिया। अधिगम की विशेषता क्या है? जैसा कि आप जानते हैं कि सीखने की कोई न उम्र होती है, न कोई अवस्था होती है। सीखना तो बच्चे के जन्म से ही प्रारंभ हो जाती है और कब तक चलती है? मृत्यु पर्यंत। यानी सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन भर चलती रहती है, यानी जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। और दूसरा, मानव व्यवहार में अस्थायी परिवर्तन की प्रक्रिया है। मानव में अब सवाल उठता है कि क्या अधिगम जो होते हैं वह किसमें, तो मानव की बात हो रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि हम लोग CDP पर हैं, तो मानव व्यवहार में अस्थायी परिवर्तन की जो प्रक्रिया होती है, परमानेंट जो चेंजेस होते हैं, उसी को हम क्या कर, उसी वही जो है आपके अधिगम की विशेषता है। इसमें सर्वांगीण विकास में भी सहायक होता है। सर्वांगीण विकास, ओवरऑल डेवलपमेंट, यानी यह शारीरिक, संज्ञानात्मक, उसके बाद आपके जो होते हैं सामा, सामाजिक भी हो जाएगा उसमें शामिल, भाषाई भी हो जाएगा, चारित्रिक भी हो जाएगा। तो सारे विकास के जो आयाम है सब में परिवर्तन होता है। इसमें सीखना किसी स्थिति के प्रति सक्रिय प्रतिक्रिया है, यानी जब आप कुछ भी सीख रहे होते हैं तो आप उसके प्रति एक्टिव भी रहते हैं, आप उसमें हिस्सेदारी भी बटाते हैं। अन अधिगम भी अधिगम का हिस्सा है, न सीखना भी सीखने का हिस्सा है, क्योंकि कुछ ना कुछ तो आप सीख ही लेते हैं। अधिगम खोज, अनुकूलन प्रक्रिया, विकास है। अधिगम के माध्यम क्या, आप सीखने का माध्यम क्या है? तो किसी भी चीज को सीखने का दो माध्यम होता है, एक होता है फॉर्मल, एक होता है इनफॉर्मल, एक होता है औपचारिक, एक होता है अनौपचारिक। जब आप किसी भी तरीके से सीख लेते हैं, जब सीखने का कोई निश्चित क्रम नहीं होता है, कहीं भी किसी भी स्थान पर अगर आप सीख लेते हैं तो वो अनौपचारिक होता है, इनफॉर्मल होता है। जैसे आप सड़क पे चल रहे, एक्सीडेंट हुआ और आपने उसके माध्यम से आपने सीखा कि कैसे रहना है, कैसे चलना है, किधर से जाना है, कहाँ पे गलतियाँ हुई, तो वो अनौपचारिक है। लेकिन जब आप कॉलेज में जाते हैं, किसी इंस्टीट्यूट में जाते हैं, किसी संस्था में जाते हैं, या आप वैसे जगह पे जाते हैं जिसके लिए वह बना हुआ है, तो वह क्या कहलाता है? औपचारिक अधिगम कहलाता है। जैसे एक छोटा बच्चा जब मंदिर जाता है तो दूसरे को भगवान को पूजा करते हुए, आरती उतारते हुए या धूप बत्ती दिखाते हुए नज़र देता है उनको, तो वो बच्चा क्या करता है, वहाँ पे उस चीज़ को सीख लेता है। तो जब आप किसी संस्था में, किसी जगह पे आप सीखते हैं कोई चीज़ को तो औपचारिक होती है, लेकिन ऐसे ही सीख जाएंगे तो अनौपचारिक। और सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है जो बच्चे के सक्रिय रहने पर ज़्यादा ये कारगर होती है। तो अधिगम जो होता है सीखना, वह बच्चे के कह सकते हैं कि रुचि पर भी निर्भर करता है, बच्चे की विकास पर भी निर्भर करता है कि वह क्या, लेकिन वैसे सीखना तो जीवन पर्यंत चलते रहता है। तो आज बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक take care, be enjoy, thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।